Hello friends, welcome to my YouTube channel. Assam Rifles 161 vacancy जिसका रिटन एग्जामिनेशन 28 दिसंबर को हुआ था, तो 28 दिसंबर के रिटन एग्जामिनेशन में किस किस Chapter से Question पूछे गए थे उसके बारे में आप लोग को हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, क्योंकि जितने भी Assam Rifles क्लर्क और ट्रेड्समैन की तैयारी करने वाले कैंडिडेट हैं उनको जरूर हेल्प मिलेगा रिटन एग्जामिनेशन की तैयारी करने में। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल में तो ज्वाइन होना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आती है किसी भी भर्ती से रिलेटेड तो आपको सबसे पहले हम Telegram Group में बता दिया करते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आप लोग जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग मैथ सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे कि मैथ सब्जेक्ट में आपसे किस किस Chapter से Question पूछे गए थे। और देखिए, बहुत सारे लोगों को हम मैसेज करके पूछे थे कि क्या-क्या आपके रिटन एग्जामिनेशन में Question पूछे गए थे, ज़रा हमें बता दीजिए, तो लेकिन किसी ने नहीं बताया। बहुत सारे लोगों को मैसेज किए बट किसी ने नहीं बताया। जितने भी भर्ती देने गए थे 161 वाले, इकसठ वैकेंसी के लिए जितने भी कैंडिडेट भर्ती देने गए थे उनमें से बहुत सारे कैंडिडेट को हम मैसेज कर कर पूछे कि बता दीजिए कि हाँ क्या-क्या आपके रिटन एग्जामिनेशन Question पूछे गए, जिससे आने वाले जो भी क्लर्क के और ट्रेड्समैन की तैयारी कर रहे हैं कैंडिडेट उनको हेल्प मिलेगा। लेकिन किसी ने नहीं बताया, बस एक कैंडिडेट हैं भाई ने, और उन्होंने ही अच्छे तरीके से जितना बताया आपको हम बता रहे हैं। ठीक, तो सबसे पहला आपका Chapter है, आपके Question पूछे गए तो वह एल एस एल सी एम और एच सी एफ। एल सी एम और एच सी एफ से भी आपके इस बार Question देखने को मिले थे। और फिर बात करें नंबर सिस्टम, कौन नंबर सिस्टम, क्योंकि पिछली जो जितनी भर्ती आई थी Assam Rifles का उसमें आपके इन सभी Chapter से Question देखने को नहीं मिले थे, ज़्यादा आपके मेंसुरेशन से ही Question देखने को मिले थे। तो एलसीएम और एचसीएफ, नंबर सिस्टम, और फिर है आपका मेंसुरेशन। मेंसुरेशन से भी इस बार Question पूछा गया था, लेकिन आपके कम Question देखने को मिले थे मेंसुरेशन से, क्योंकि अब दिन पर दिन क्या हो रहा है कि Assam Rifles की भर्ती में हर एक Chapter से Question पूछे जाना शुरू कर दिया गया, क्योंकि पहले जो था केवल आपके मेंसुरेशन Chapter से ही पूछे जाते थे, लेकिन दिन पर दिन जो आपका भर्ती आगे बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे सभी सब्जेक्ट से Question पूछे जा रहे हैं। मेंसुरेशन से Question थे, त्रिकोणमिति जिसको ट्रिग्नोमेट्री बोलते हैं उससे भी आपके मैथ में Question पूछे गए थे। तो ये 4-5 Chapter हैं, इन सभी Chapter से आपके Question पूछे गए थे। जितना हमें बताया गया है उतना ही आपको हम बता रहे हैं, बाकी हमें ज़्यादा कोई जानकारी नहीं है। जितना हमें मालूम होगा वही आपको बताएंगे, क्योंकि सभी कैंडिडेट हमको बताए नहीं हैं, जितना जो बताए हैं हमको वही आपको हम बताएं। कैंडिडेट थे उन्होंने बस बताया है। ये तो आपका मैथ का हो गया, 3-4 Chapter थे, इनसे Question आपके पूछे गए थे। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग में रीजनिंग तो वैसे तो आपको कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, लेकिन तभी आपको बताए थे कि रीजनिंग में आपसे क्या-क्या Question, किस किस Chapter से Question पूछे गए थे। आपके नम-, नंबर सीरीज से Question पूछे गए थे, नंबर सीरीज। फिर आपका हो गया एनालॉजी, जो कि हम आपको बार-बार बोलते हैं कि एनालॉजी से आपके Question पूछे जाते हैं। और डायरेक्शन से भी इस बार Question देखने को मिला था, डायरेक्शन।
सीरीज, एनालॉजी, डायरेक्शन और कोडिंग डिकोडिंग, इन्हीं सबसे आपके रीजनिंग में Question पूछे गए थे। इंग्लिश की बात करते हैं। इंग्लिश का आपको हम हमेशा बोलते आ रहे हैं इससे, और Written एग्जामिनेशन होने से पहले भी आपको हम इंग्लिश के बारे में बताए थे कि आपको बस केवल क्या करना है, वोकैबुलरी यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, साइनोनेम, ये सभी चीज़ आपको याद करके जाना है। और सबसे ज़्यादा जो Question पूछा गया था वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से ही Question पूछा गया था। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से ही ज़्यादा Question देखने को मिले थे इंग्लिश में। और साइनो एंटो से भी Question थे, एक दो Question साइनो एंटो से भी देखने को मिला था। इसलिए आपको हम हमेशा बोलते हैं कि ज़्यादा आप लोग फोकस कीजिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और साइनोनेम पर और इडियम फ्रेज, इन सभी पर आप लोग ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि इंग्लिश में इन्हीं सबसे ज़्यादा Question आता है, क्योंकि सारा क्लास आपको करा दिए हैं, आप लोग देख सकते हैं, ठीक। और जीके में तो जीके में तो ज़्यादा हमें मालूम नहीं है, ब-, उन्होंने बताया नहीं। एक कैंडिडेट को बताए थे कि पॉलिटी से, ज्योग्राफी से, इन सभी से ही Question थे। तो इतना सारा हमको जितना जानकारी था आपको हम बता दिए कि जो 28 दिसंबर को जो Written एग्जामिनेशन हुआ था उसमें बस, अ, इन्हीं सभी Chapter से Question पूछे गए थे। तो आप लोग से हम हमेशा बोलते आ रहे हैं कि आप लोग केवल मेंसुरेशन पर ही मैथ में ध्यान मत दीजिए, जितने भी आपके ऑल Chapter हैं मैथ में, ऑल Chapter पर आप लोग ध्यान दीजिए। रीजनिंग में भी आप लोग ऑल Chapter हैं उन सभी पर आप लोग ध्यान दीजिए, क्योंकि दिन पर दिन आप लोग देख रहे हैं कि पहले आपके केवल क्या होते थे, भर्ती में जो शुरू बार भर्ती आई थी उसमें केवल मेंसुरेशन से ही Chapter पूछा गया था, और आगे देख रहे हैं कि धीरे धीरे और भी Chapter इसमें इंक्लूड किया जा रहा है आपके Written एग्जामिनेशन में। ऐसा नहीं कि, अ, question paper जो है बहुत हार्ड होता है, question paper बिल्कुल नॉर्मल होता है, अ, इजी टू मॉडरेट लेवल का, बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल का भी आपके Question नहीं होते हैं। जो भी कैंडिडेट एग्जाम दिए होंगे पहले भी किसी भर्ती में, अ, जिनका अभी फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया, वो लोग दिए होंगे पहले, तो आप लोग को मालूम होगा किस लेवल का Question आता है। जो नए कैंडिडेट हैं उनको हम बता दें कि बिल्कुल नॉर्मल लेवल का Question आता है, जिसको सभी लोग अच्छे तरीके से अगर आप, आप लोग पढ़ाई किए हैं तो आप लोग Question सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। और एक और बात कि जो भी लोग Written एग्जामिनेशन देने जाते हैं, Written एग्जामिनेशन देने से पहले तो बहुत कुछ बोलते हैं कि हाँ हम आपको बताएंगे सारा चीज़, लेकिन Written एग्जामिनेशन देने के बाद वो लोग Question बताते नहीं हैं कि किस, हम आपसे Question पूछ नहीं रहे हैं, बस आपसे Chapter ही पूछ रहे हैं कि आप लोग Chapter बताइए, जिससे आगे आने वाले जो भी कैंडिडेट होंगे जो भर्ती देखने जाएंगे उसको कुछ मिलेगा, हेल्प मिलेगा अपनी तैयारी करने में Written एग्जामिनेशन। लेकिन सारे लोग सेल्फिश हो जाते हैं कि बताने पर भी कुछ उनको फर्क, फर्क नहीं पड़ता है, यानी कि मतलब कि बताते भी नहीं है, कितना भी उससे पूछ लिया जाओ। इससे पहले हम उनका, अब तो हम सोच लिए कि किसी का हेल्प, हेल्प करेंगे नहीं, चाहे कोई आगे नेक्स्ट भर्ती आई तो किसी भी प्रकार की हम हेल्प करने वाले नहीं हैं। क्योंकि होता क्या है कि Written एग्जामिनेशन से पहले, अ, सारा चीज़ हम प्रोवाइड करा दिए थे, जो भी हमसे हो सकता था ट्रेड ट्रेड से रिलेटेड आपको हम हेल्प किए, लेकिन Written एग्जामिनेशन देने के बाद हम जब Question पूछे कि हाँ बताइए कि किस टाइप के Question आते हैं, थोड़ा सा बता दीजिए जाके, ताकि जो आपके हम अपने लिए नहीं पूछ रहे, बाकी जो भी कैंडिडेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए पूछ रहे हैं, ताकि उनको हेल्प मिले। ठीक, अब जैसा हो आगे आप लोग देख लीजिएगा। बाकी हमसे अब हेल्प करने की जो है उम्मीद आप लोग मत रखिएगा, ठीक। बाकी जितना एक भाई है उनके तो हम थैंक्स बोलना चाहते हैं, उन्होंने इतना सारा हमें इन्फॉर्मेशन दिया और उनका इन्फॉर्मेशन आप लोग को हम बता दिए। तो आप लोग अपने अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। नए साल में आपके 2024 जो आने वाली है उसमें आप लोग इस बार नौकरी जरूर लीजिए। Assam Rifles की जो नई भर्ती आएगी और ये 161 वाली कंप्लीट होने के बाद आपकी नई भर्ती जारी कर दी जाएगी, ठीक। जैसे ही जारी होती है, कोई अपडेट आता है तो आपको हम Telegram Group में बता दिया करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।